आपका स्वागा था मेरे नए व्लॉग में था कि वो सकता है कि वीडियो ना है पर तुम्हें क्या लागा था ले फिर आ गये सब राजी खुशे हाँ तो रोको का लगता था कि नहीं लोटेंगे कलाप जब तक तोडेंगे नहीं तब तक छोडेंगे लुग यह छोटा सा प्रैंग था अप्रैंग हो गया आपके साथ मेरे साथ अन्या हुआ है मेरे साथ अन्या हुआ है एक धम इनों ने वक्त बदल दिया जजबात बदल दिया जिंदगी बदल दिया मारो मुझे मारो मुझे मारो मारो नहीं यह मजाक हो रहा है सेकिंद यार मजाक हो रहा है और आज है रक्षा बंदन यह यह सुबै से मेरा दाहिना आग भड़ा करा है लगता है अब लोग जरूल करोड़पति बनेगा यह राणियो अब इस मुखा भी करीब सारे पांच बज रहा है और मैं निक्चला अपने ना नीकेगा राखी मनाने तो आप सभी को हैपी रक्षा बंदन और आप लोग के साथ एक छोटा-छोटा मजाक्त होई गया तो खुछ लोगों की जली जिलोगी तो में कहने लोग आगे लेका बबाए फार जल्दवाजी में हम लोग आतों गये ट्रेन च्छूट गई दूसरे ट्रेन के ईन्टाबास के सारु कर रहे हों अब कि तो मिलते हैं फिर देखते हैं हमारी टेन कब आती है और यह जारी है बंदे बारा जिसके विसके हमारा टेन लेट पर लेट हो रहा था और आठ सेकेंड में यह टेन पूरी स्टेशन क्रॉस कर जा रहे हैं रफ्तार दो सभी मैं इसमें रेलेवे का सबसे खराब आदर इस प्लेटफॉर्म से उस प्लेटफॉर्म दोराने का हम लोग उस प्लेटफॉर्म पे थे उस प्लेटफॉर्म पे सब गारी आईगी इस प्लेटफॉर्म और हम लोग जा रहे हैं और सासा इस हलमेट को लेकर हम लोग दूसरे प्लेटफॉर् कि अब देखते हैं यहां पर कितना देर इंतजार करना पड़ता है फाइनली हमारा ट्रेन का सफर हुआ खत्म और ट्रेन का सफर बहुत ही घटिया था और लेट हो रहा था तो मैंने का कि आज गाड़ी तेरा भाई चलाएगा तो चले हम यहां से कि आप लोगों ने आम खाया होगा पपीता खाया लेकिन आम के साइज में कभी पपीता नहीं खाया जो मैंने सोच आप लोगों को दिखा दू होता कैसा यह पपीता और हमारा राखी का पर स्टेवल स्टार्ट हो गया है दोपैर में लगबग दो धाइब वज़े से राखी बाहना था तो लेट होगी हम लोग और गड़ जाने में भी लेट होगा YouTube algorithm के वाज़े से तो कोई song भी ने डाल साथ है फट से copyright आ जाए पर हम लोग तो वही करते है न बिहारी है जो का मना रहेगा वो तो करेंगी करेंगी तो चलो song लगाते है सब रिष्टे है दिखावे के मेरा भाई तू मेरी जान है मेरा भाई तू मेरी जान है हां सौंग का सफर यहीं तक था क्योंकि इससे आगे गया तो पक्कत अगरा ओला कॉपी राइट यूटूब माणने आ इसलिए पस इतना पर ही संतोस्त करो और अब हम लोग यहां से निकलेंगे भी क्योंकि घर भी जाना ज़रूरी है और ट्रेंड में सफर कर रहे हैं लेकिन एक चीज मैसेज देना चाहूंगा यह देखो यह हम अपने आस पास इस तरीके से गंदगी ना भैला है इस वस्म बेसीन में कूडा करकट डाला हुआ है कूट डाला हुए किसी ने जिसके वैसे पानी जम गया और किस तरह से कीचर फैला है वो तो क्या ही मताँ तो मेरा और आपका फर्ज बनता है कि हम लोग ऐसे हरकत ना करें अपने आस पास साफाइरा के वरना यह सब हम ही लो